तो देखा आपने कितने आराम से अपना lag fix हो गया। तो क्या बोलती पब्लिक और भाई लोग क्या हाल है दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे आप अपने PUBG एंड BGMI का lag fix कर सकते हैं। दोस्तों अब आप लोगों को डिसाइड करना है कि गेम में आप दूसरों के आउटफिट्स और स्किन्स देखोगे या फिर आपका गेम स्मूथ चलना चाहिए। सीधे शब्दों में कहें तो जब भी आप किसी गेम में जाते हो तो हर प्लेयर ने एक अपना अलग आउटफिट पहना होता है, उसकी अलग एक गन की स्किन होती है, अलग गाड़ियों की स्किन होती है और वो सारी स्किन्स आपके फोन में सेव्ड रहती है, डाउनलोड रहती है और उस चक्कर में आपका फोन लैग करता है। यानी कि जितने भी आप रिसोर्स पैक डाउनलोड करते हो वो आपके फोन का स्टोरेज फुल करते हैं और उस कारण से लैग होता है। तो मैं तो सबसे पहले यही प्रीफर करूंगा कि आप अपने फ़ोन में जितने भी रिसोर्स पैक है उनको या तो डाउनलोड मत करें और अगर डाउनलोड कर लिए तो उनको डिलीट कर दें, जिससे कि काफ़ी हद तक आपकी लैग की प्रॉब्लम तो सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों इसी के साथ आपके फ़ोन में जितने भी अनवांटेड ऐप्स हैं उन सबको भी अनइंस्टॉल कर दें, उससे आपका फोन काफी अच्छा परफॉर्म कर पाएगा। और दोस्तों इसी के साथ आपको अपनी रैम भी क्लियर रखनी है। मान लीजिए आप व्हाट्सअप चला रहे थे, उसके बाद फेसबुक, व्हाट्सअप, यूट्यूब, कई सारे अदर ऐप्स चलाए आपने और उन सबको मिनिमाइज कर दिया, क्लोज नहीं किया और आपने फिर गेम अपना ओपन कर लिया। तो जो आपका फोन है, जो उसकी रैम है, उस सबको ये सारी चीजें भी प्रोसेस करनी है। यूट्यूब भी याद रखना है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप, ये सारी चीजें याद रखने के चक्कर में वो एक आपके गेम पे फोकस नहीं कर पाता है। तो आप जब भी कोई सा गेम खेलें तो अपने PUBG या BGMI को स्टार्ट करने से पहले ये चेक कर लें कि आपकी जो फ़ोन है उसमें कोई मिनिमाइज्ड ऐप्स नहीं है, वो सारे क्लोज्ड हो, जिससे कि फ़ोन आपका एक ही ऐप पे फोकस कर पाए। दोस्तों देखो कई बार ऐसा होता है कि आपके फ़ोन में प्रॉब्लम कुछ नहीं होती है, वो गेम की इंटरनल प्रॉब्लम होती है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, अपनी आईडी को लॉग आउट कर दें और जो लॉगिन वाला पेज होता है वहां पर आपको एक रिपेयर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो गेम को एक बार रूटीन रिपेयर करके देख लें, उससे आपका काफी हद तक लैग सॉल्व हो जाएगा। और दोस्तों आपको अगर काफी ज्यादा ही लैग की प्रॉब्लम आ रही है तो आप अपने फोन के डेवलपर ऑप्शंस में चले जाएं, वहां पर आपको सर्च करना है force four X M S A A, इसको इनेबल कर दे। ये कुछ भी नहीं है, एंटी अलियासिंग है जो कि अपने गेम में भी फीचर होता है। यानी कि इसको सिंपल में समझे तो ये एंटी लैग फीचर है जो कि आपका लैग काफी हद तक फिक्स कर देगा। दोस्तों बस इसको यूज करना एक याद रखना, ये जब इनेबल्ड होता है तो ये आपकी बैटरी थोड़ी ज्यादा ड्रेन करता है और जो आपका गेम स्मूथ चलने वाला है ना वो आपको सही में खेल के मजा आ जाएगा। अब देखिए दोस्तों अगर आपके फोन में कोई भी फालतू का ऐप नहीं है, आपके फोन में स्टोरेज भी काफी अच्छी है, रैम भी काफी खाली है, उसके अलावा बैटरी भी ऑप्टिमाइज्ड रहती है, आपने रिसोर्स पैक भी डाउनलोड नहीं कर रखे हैं, बाकी सारा क्लियर कैश भी कर दिया, मतलब पूरा सब कुछ गेम सही है, तो आपका जो एफपीएस है ना वो भी काफी सही आएंगे और आपका गेम एकदम स्मूथ चलेगा बिना लैग करे। बट फिर भी अगर लैग होता है, फिर भी ये सारी चीजें करने के बाद भी लैग आता है तो उसकी प्रॉब्लम हो सकती है आपका फोन फुल्ली चार्ज नहीं है। दोस्तों देखो अगर फोन कम चार्ज रहता है ना तो अभी लेटेस्ट आईफोन की बात करें, आईफोन 13 प्रो मैक्स की, तो वो भी 15 या 10% बैटरी पे काफी गंदा लैग करने लग जाता है। तो ध्यान रहे आप जब भी गेम खेलें इतने हेवी गेम जैसे कि PUBG या BGMI, जिनको अगर आप फुल्ली डाउनलोड करेंगे रिसोर्स पैक के साथ तो 8 से 8.5 जीबी तक हो सकते हैं। तो यार ये काफी ज्यादा आपकी बैटरी भी ड्रेन करते हैं, तो इसलिए आपका फोन अगर फुल चार्ज रहेगा तभी आपको अच्छी परफॉर्मेंस दे पाएगा।
अब दोस्तों देखो, काफी लोग गेम बूस्टर या फिर जीएफएक्स टूल्स भी यूज करते हैं अपने गेम को और अच्छा इंप्रूव करने के लिए। पर यार देखो, मैं इतनी सी बात बता दूं, आपको अपने जो भी आप यूज कर रहे हो ऐप उस पर ट्रस्ट होना चाहिए, क्योंकि अभी थोड़े बहुत बंदों के साथ ऐसा हो चुका है कि वो जीएफएक्स टूल्स यूज कर रहे थे और उस वजह से उनकी गेम की आईडी प्रॉब्लम में आ गई थी, क्योंकि गेम को लगा था वो कुछ और इलीगल ऐप्स यूज कर रहे हैं गेम को खेलने के लिए। तो आपको अपने जो भी आप जीएफएक्स टूल्स या फिर गेम बूस्टर यूज कर रहे हैं उस पर पूरा भरोसा होना चाहिए। और दोस्तों आजकल एक और कॉन्फ़िगरेशन फाइल भी चल रही है 90 एफपीएस या 60 एफपीएस की। तो देखो दोस्तों, एक सिंपल सी चीज़ मैं आपको बता दूं, आप जो भी फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, जिस भी कंपनी का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, उस कंपनी वाले ने अगर आपका डिस्प्ले 60 हर्ट्ज का बनाया है, यानी कि 60 एफपीएस का आपका डिस्प्ले है, तो आप चाहकर भी उसको कोई सी फाइल लगा के 90 एफपीएस का नहीं बता सकते। ये तो वैसी बात हो गई, कोई आपसे कहता है ये फाइल डाउनलोड कर लो, इसके बाद आपके फोन में दो की बजाय तीन कैमरे हो जाएंगे। उसी के साथ दोस्तों टेम्परेचर की प्रॉब्लम भी हो सकती है। अगर आपका फोन ओवरहीट हो जाता है, काफी ज्यादा हाई टेम्परेचर पे पहुंच जाता है, तो उसके बाद फोन को थोड़ा कूल डाउन होने दें, लगातार काफी घंटों के लिए फोन पे अपने खेले ना जाए, उसकी वजह से आपका फोन जो है वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाता है, क्योंकि इतना ज़्यादा गर्म हो चुका रहता है। उस वजह से भी आपके एफपीएस डाउन हो जाते हैं, और एफपीएस डाउन होते हैं तो आपका फोन काफ़ी लैग करने लग जाता है। तो इस चीज़ को फिक्स करने के लिए या तो आप एसी या कूलर के सामने बैठे या फिर आपके फोन को थोड़े थोड़े टाइम बाद कूल डाउन होने दिया करें। अब दोस्तों एक चीज और आती है जिसकी वजह से भी आपका गेम काफी लैग कर सकता है, वो है इंटरनेट। इंटरनेट अगर आपका इतना अच्छा नहीं है, स्पीड इतनी अच्छी नहीं आती, तो उसकी वजह से भी काफी लैग हो सकता है। अब दोस्तों होता क्या है, आप मान लो कोई सा गेम खेल रहे हो जिसमें आपके सामने एनिमी खड़ा है और आप उसके सामने खड़े हो। अब दोस्तों देखो, जो आपका इंटरनेट है ना, वो क्या करता है, आपने फायर किया तो उसको उसी मोमेंट पे कैप्चर करके अपने सर्वर पे अपलोड करता है, और उस सर्वर से गेम को मालूम चलता है कि हाँ भाई इस बंदे ने फायर किया, तो अब सामने वाले को इसको डैमेज दे और सामने वाले को किल करो। पर आपका इंटरनेट ही अच्छा नहीं होगा तो ये आपने जब फायर किया तो उसने सर्वर पे अपलोड ही नहीं किया, उस वजह से भाई आपका फायर काउंट ही नहीं होता और गेम मानता ही नहीं कि आपने सामने वाले को किल किया। तो आपका इंटरनेट काफी अच्छा होना चाहिए, तभी आपका गेम एकदम स्मूथ चलेगा और लेग फ्री चलेगा। अब दोस्तों एक चीज और है जो हो सकता है आपको मालूम नहीं हो, वो है आपके गेम के ग्राफिक्स। अगर आपके गेम के ग्राफिक्स एच डी, एच डी आर या फिर अल्ट्रा एच डी पर हैं तो मैं आपको सलाह दूंगा उसको स्मूथ या फिर सुपर स्मूथ पे कर लें। और उसी के नीचे जो फ्रेम रेट आती है वो अगर आपके फ़ोन में लो या मीडियम पर है तो उसको हाई या अल्ट्रा पे कर दें अगर आपका फ़ोन सपोर्ट करता है तो। और अगर उससे ऊपर एक्सट्रीम 90 एफपीएस तक करता है तो जो भी हाईएस्ट उसमें फीचर दे रखा है उसको आप इनेबल कर दें, जिससे आपका गेम काफी स्मूथ हो जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ फिलहाल के लिए आज की इस वीडियो में इतना ही। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक तो कर ही देना और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। और मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।